नमस्कार। तो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं अप्पे। ये बहुत ही आसान, बहुत ही कम लागत में और जल्दी बनने वाला है ये डिश। देख रहे हैं ना, कितना बढ़िया है, कितना सॉफ्टली, बहुत ही आसानी से बन जाएगा और खाने में कितना टेस्टी लगेगा, क्या बताएँ। तो चलिए इसे बनाते कैसे हैं देखिए वीडियो में। तो ये हमारा दोस्तों अप्पे पैन है, तो हम इसे ले लिए। और जो आपके सीजन में जो मिलने वाली सब्जियां हैं वो ले लीजिए। तो मटर, गाजर, जो भी आपके पास टमाटर, प्याज है हरे। तो दो यहाँ दोस्तों दो कटोरी मैं सूजी ली हूँ, कच्चा सूजी है, देख रहे हैं ना, ये दो कटोरी है। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, तो मैं यहाँ डेढ़ चम्मच नमक ली हूँ। और जो आपके पास मटर है, हरे प्याज है, पत्ते वाले प्याज है, टमाटर है, सूखे प्याज सब डाल लेते हैं और यहाँ दही डालकर मिलाएंगे। तो देख रहे हैं ये दही दोस्तों एक साथ हम बहुत सारा नहीं डालेंगे, मिलाते जाएंगे और हम डालते जाएंगे। तो यहाँ लाल मिर्च मैं थोड़ी डाल रही हूँ। अब सबको हम मिलाएंगे। तो देख रहे लगता है कि दही यहाँ कम पड़ रही है, तो हम यहाँ और डालते हैं, फिर से मिलाएंगे इसे हम। तो देख रहे हैं ना ये कितना ये तो मिलाने चलाने में हार्ड हो रहा है, तो लगता है कि और दही लगेगी यहाँ, तो हम यहाँ और दही डालते हैं और फिर हम इसे मिलाते हैं। तो देख रहे हैं ना ये कितना बढ़िया से अच्छे से ये मिल गया। अब इसे हम ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रख देते हैं। तो 10 से 15 मिनट हमारा हो गया है। अब देख रहे हैं ना ये। अब यहाँ ये सरसों और करी पत्ता से तड़का लगाते हैं। तो ये देख रहे हैं करी पत्ता और सरसों है, मैंने करछी में लेकर तड़का लगा दिया और इसी से इसको मिला दिया। यहाँ कितना बढ़िया से ये चारों तरफ हम इसे अच्छे से घुमाकर मिलाएंगे। अब यहाँ हम आधा चम्मच से ज़्यादा मीठा सोडा है, जो खाने वाला सोडा बोलते हैं, इसे भी डाल लिए। और यहाँ थोड़ा लगता है ना पानी कमी हो गया, क्योंकि सूजी सोखता है पानी को, तो हम यहाँ थोड़ा पानी डालकर और उसको मिला लेते हैं। देखना कितना बढ़िया से एकदम दोस्तों बहुत ही अच्छा सा बन जाता है, बिल्कुल कम लागत में। चलिए अब ये जो पैन था ये ले लिए, अप्पे का पैन। अब इसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लगाते हैं, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा मात्रा में नहीं, थोड़ा सा। अब इसमें हम चम्मच या करछी की सहायता से डालते हैं। देख रहे हैं ना ये ऐसे ही एक एक करते करते सब में हमारा देख रहे हैं ना भर गया। अब ये बाकी इसको भी पूरा कर देते हैं। अब इसे ढक कर हम गैस पर रखते हैं, आँच हमारा मीडियम ही रहेगा। देख रहे हैं एक साइड पक गया, हम दूसरे साइड पकाएंगे। तो इसको इसका पोजीशन चेंज करने के लिए देख रहे हैं ना, ये मैं चम्मच ली हूँ और इसको हम चेंज करेंगे इसका पोजीशन। देख रहे हैं ना कितना बढ़िया से। वैसे ही एक एक करते करते सारे अप्पे को हम चेंज कर देंगे। तो आप देख रहे हैं कि सारा हमारा चेंज हो गया, कितना बढ़िया से ये पक गया ना। फिर इसको हम ढक देते हैं। फिर वैसे ही पाँच से छः मिनट मीडियम आंच पर पकाएंगे। तो पक कर हमारा देख रहे हैं ना कैसे लाल लाल बढ़िया एकदम देखने से ही लगता है वाह क्या बात है। अब इसे चटनी के साथ खाएं, लाल चटनी हो या हरी चटनी हो। देख रहे हैं ना कितना स्पंजी ये बना है, बहुत ही स्पंजी और कम लागत में भी कितना आसानी से कितना जल्दी बन गया ना। तो दोस्तों और CHANCHAL KA PITARA में आप देखते रहिए रोज़ नए नए आइटम के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।